यूं तो दुनिया में रहस्य व अजूबों की कमी नहीं है। यूं तो दुनिया में रहस्य व अजूबों की कमी नहीं है। माता सुभद्रा को प्रतिदिन स्नान कराकर नई साड़ी पहनाने वखोईचा भरने की परंपरा काफी पुरानी है। नर्कटिया गंज, निजप्रतिनिधी, थरूहट शेत्र के प्रसिद्ध सुभद्रा माता मंदिर परिसर में चल रहा मेला चरंपर है। चैत्र नवरात्र में यहां दूरगराज से भी ज्यादा संख्या में श्रद्धालू आते हैं। सुभद्रा स्थान के बारे में कई कहानिया प्रचलित है। लेकिन बहुत कम लोग ही यह जानते हैं कि माता के दो सिर हैं, एक प्रतिमा में तो दूसरा प्रतिमा के बगल में बिना धड़ के रूप में विराजमान है। सुभद्रा माता का एक और स्थान है, वर्तमान सुभद्रा मंदिर से करीब 8 किलोमेटर की दूरी पर धर्मपुर गाव है, जहां मा का सिर था। मंदिर में स्थापित मा की प्रतिमा के बगल में रखा सिर सुभद्रा स्थान की महता को और उजागर करता है। आश्विन नवरात्र और चैत्र नवरात्र में धर्मपुर गाव से डोली में माता सुभधरा के सिर को रख कर लाया जाता था यह क्रम पिछले एक दशक से जारी था बाद में धर्मपुर गाव के किसान मधुप वर्मा और उनकी पत्नी शीला वर्मा ने मंदिर का निर्मान कराया उसके बाद एक सिर सुभद्रा मंदिर स्थान पर विधी विधान के साथ स्थापित कर दिया गया सुभद्रा स्थान के बारे में कई कहानिया प्रचलित है कहा जाता है कि सुभधरा द्वापर युग में कृष्ण की बहन थी सुभधरा ग्वालिन थी और बारा गाओं में दही बेचती थी सुभधरा के शरीर पर दिव्य आभूशन था एक बार बंजारे सुभधरा का पीछा करने लगे और दिव्य आभूशनों को छीनने का प्रयास किया इसी बीच सुभधरा वहीं बर्तन फेंट अंतध्यान हो गई वह पत्थर में परिवर्तित हो गई मंदिर के सनरक्षक वह पुजारी शंभो गुरो बताते हैं कि सुभधरा भगवती का रूप है और द्वापर में कृष्ण को भगवती रूप में दर्शन दिया था सुभधरा स्थान थरूहट के अलावा पूरे प्रदेश के शक्ति पीठों में से एक है यहां मुख्यमंत्री नितीश कुमार भी माता से आशिरवाद लेने पहुँच चुके हैं इस स्थान के विकास के लिए मुख्यमंत्री भी पहल करने की घोशना कर चुके हैं और मैं भी उम्मिद करता हूँ मैं भी अपने स्तर से प्रयास करूंगा चैत्र नवरात्र के अवसर पर सुभधरा में लगने वाले मेले को लेकर भारत नेपाल सीमा के भिखनाठोरी बॉर्डर को वालमी किंगर संसत सुनील कुमार महतो के पहल से खोल दी गई है यह मेला अंतराश्ट्रिय मेला के नाम से जाना जाता है यहां भारत के साथ साथ नेपाल से लाखों श्रधालू भक्त नेपाल के सुदूरवर्ती जिलों जैसे नुवाकोट, रसुआ, सिंधुपल चौक, दाधिक, मानंग, मुस्तक, कस्की, नवलपरासी, चित्वन, बाड़ापरसा, महोत्तरी, रामनगर, बुधनगर, वर्मान विजबस्ती, बानर जूला, सुंदर बस्ती आदी जगहों से श्रधालू भक्त मा की पूजा करने एवं मेला देखने पहुचते हैं। दिन उचक्पो ने उड़ाई सोने की चेंग, सावधान रहें और सुरक्षित रहें।